प्रेंट्स एक मेंडग को उबले हुए पानी में जब डाला गया मेंडग उछल के कुद गया उसी मेंडग को जब एक ठंडे पानी में डाला गया और धीरे धीरे नीचे से उस पानी को गरम किया गया मेंड़क उसी पानी में रहा पानी थोड़ा गरम हुआ फिर भी मेंड़क उसी में रहा पानी थोड़ा ज़्यादा गरम हुआ फिर भी मेंड़क उसी में रहा जब पानी ज़्यादा गरम हुआ तब ही मेंड़क वहाँ से कुदने की हिम्मत न जूटा सका और उसे में मर गया इस कहाने का मतलब यही है कि हमारा जो सबकॉंसियस माइंड है वो सडन चेंज एक्सेप्ट नहीं करता हमारा जो सबकॉंसियस माइंड है यदि उसे ओडर दिया जाए तो वो चीज़ वो एसेप्ट नहीं करता यदि किसी चीज़ को हमारे सबकॉंसियस माइंड में एड करना है फिट करना है तो उसको रिपिटेशन की प्रोसेश से मतलब हर दिन सुजाओ देने से हर दिन सजेशन देने से मेंड की तरह हमारा सबकॉंसियस माइंड उस चीज़ को आसानी से उस परिष्टिति को उस एड्मोस्पियर को उस इंपेक्ट को उस सजेशन को आराहम से एक्सेप्ट कर लेता है यदि किसी आदत को हमारे निजी जीवन में इंप्लिमेट करना है तो ब्राइन ट्रेसी हर दम कहा करते थे इच डे सेविंग एन इच डे इंवेस्टमेंट का उन्होंने एक स्लोगन दिया था यदि हम सेल्स में है और किसी चीज़ को हमें हमारे एक्टिविटी में उसको इंप्लिमेंट करना है तो उससे हर दिन सुजाओ देके हर दिन उस चीज़ की प्रेक्टिस करके हम उस चीज़ को डेवलप कर सकते हैं उस स्कील को हम डेवलप कर सकते हैं उसका दूसरा कोई अप्सन नहीं है हर दिन हमें एक क्लियर थिंकिंग बना के एक क्लियर फोकस बना के उस चीज़ को इंप्लिमेंट करना है यह ब्राइन ट्रेसी केते हैं वेक अप अरली इन दे मौनिंग विद ग्रेड इस और वो rifle ओमाने इन जिल मेर के समय हैं और आट ओ दे दो एक कास्व कि ऑ्लूसर विज़ ओ는 अर दूसर ग्लूसरा आक ए評 कि और रदैसित वह ब्राइन प्रेस्का को बिल्लूसरा का यह ब्सराण ठन मौन ममेर्टात चाहती ऱ सकते हैं स個 conserve that goal and try to get it in a disciplinary way this is try to exercise each day because when you exercise when you walking a little bit a little exercise the endorphine is a release in your a body and that endorphin makes you happy mood and you will be activate for your work your physical health is also important you have to manage your physical health and routine check up with physicians your dental health is also important because your gum health relate to your whole health because discipline is equal to your hard work if you want to improve your health you have to eliminate three white things in your life one is sugar one is salt and third is every white floor is the given the slogan eat less and exercise more must be clear about your purpose of your whole life and stick with that purpose for getting that purpose you have to use your soul your body and your mind combined Lee and focus Lee Brian Tracy is very clear about if you want to achieve your goal you have to concentrate concentrate on your thinking your thinking should be clear and you have to avoid you have to eliminate or you have to avoid useless gossips useless searching of internet compound interest is a powerful force to enjoy your life that's why Brian Tracy has given the slogan the slogan each day saving and each day investing